3.4 क्या कह रहा है? अ ड्रंकर, ड्रंक का drunkard walking in a narrow lane takes 5 steps forward and 3 steps backward. भाई ड्रंकर कैसे चलता है? ऐसे ऐसे चलता है ना, ऐसे ऐसे। तो कहते हैं 5 स्टेप आगे जा रहा है तो 2-3 स्टेप पीछे जा रहा है, ऐसा लिखा हुआ है। यानी 5 स्टेप आगे जाता है फिर 3 स्टेप, यानी हर एक बार में कितने स्टेप आगे बढ़ता है वो। और ड्रंकर का क्वेश्चन है तो ड्रंकर ही जाने, हम लोग तो ऐसे आइडिया लगा रहे हैं। अरे एक बार में 5 स्टेप आगे गया और 3 स्टेप पीछे गया, तो हर बार में 2 स्टेप आगे बढ़ रहा है, ठीक है। Followed again by 5 step forward and 3 step backward, फिर वो 5 आगे 3 पीछे जा रहा है, ठीक है, एंड सो ऑन, ऐसे चलता चला जा रहा है। Each step is 1 metre long, हर स्टेप 1 मीटर लंबा है, यानी कोई एक बार में 5 मीटर चलता है और 3 मीटर, यानी कि आगे कितना बढ़ा, 2 मीटर, यही तो कह रहा है ना। अच्छा, और 1 सेकंड उसको लगता है, यानी हर एक कदम उसका 1 मीटर का होता है और एक बार में 5 कदम वो आगे बढ़ता है और तीन, 3 कदम पीछे जाता है, और हर एक कदम में उसको 1 सेकंड का टाइम लगता है, यानी 5 सेकंड आगे जाता है और 3 सेकंड पीछे आता है। नहीं, टाइम तो पूरा लगेगा ना, टाइम तो घड़ी पीछे हो जाएगी, तो लगेगा तो 8 सेकंड ना, कि कम हो जाएगा, घड़ी थोड़ी पीछे हो जाएगी, कि घड़ी गई पीछे तो रिवर्स चलना शुरू कर देगी। तो कह रहे हैं कि determine the graphically and otherwise how long the drunkard takes to fall in the pit. ले घर नहीं पहुंचा, पिट में गिरा दिए, pit 13 metre away from start. तो कहते हैं या तो आप पहले तो ग्राफिकली इसको शो करो, तो ग्राफिकली के लिए पहले आपको एक्स टी ग्राफ बनाना पड़ेगा। तो एक्स टी ग्राफ बनाने के लिए पहले तो आप चार्ट बनाओगे ना, तो पहले ड्रंकर को चलाते हैं हम। देखिए एक्स टी ग्राफ हम बना रहे हैं, अब कितने कदम जाएगा पता नहीं, कितने में पहुंचेगा, पिट में कब गिरेगा देखते हैं। 1 2 3 4 5, आगे बढ़ेगा देखा जाएगा, जब बढ़ेगा तो ही है। कितने किसमें निक-, निकालेंगे, समय और टी, टी और एक्स में निकाल रहे हैं, T in second X in metre. पहले तो स्टार्ट किया उसने, घड़ी सेट की, 0 टाइम 0 मीटर। अब पहले कितने कदम चला वो, 5 कदम चला, 5 कदम चला, अभी रुक जाइए, 5 कदम चला यानी 5 कदम आगे चला गया। कितना टाइम लगा उसको, है, यानी कि पाँच सेकंड चला, ठीक है, यानी और फिर कितना चलेगा वो, इसको, इसको दूसरी तरीके से समझिएगा। पहले पाँच सेकंड चला, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। पाँच सेकंड चला, कितने कदम चला, पाँच मीटर चला, कदम मतलब मीटर चला, ठीक है। अब पीछे आना है, कितने सेकंड पीछे आता रहेगा वो, यानी कुल टाइम नहीं, नहीं तीन कदम पीछे आना है ना उसको, तो कितने, यानी कि अब कितना टाइम हो गया उसी घड़ी में, आठ, तो पाँच से आठ पीछे कितना आया, कितना आगे बढ़ा, दो आगे बढ़ा, ठीक है। इसके बाद कितना आगे बढ़ना है, पाँच सेकेंड आगे चलना है, यानी आठ में पाँच जोड़ो तेरह, वैल्यू गलत ना हो जाए, तेरह सेकेंड चला, ठीक है, यानी कितना चला, दो प्लस पाँच कितना चला, सात, सात मीटर चला। इसके बाद क्या हुआ, इसका मतलब नहीं समझा है, सुनिए अभी कंफ्यूजन आपको हो रहा होगा। ग्राफ में जब लगाओगे तो पाँच सेकंड कितना ग्राफ में दिखाओगे, पाँच मीटर, ठीक, आगे तीन सेकंड, ग्राफ किस पॉइंट पे आ जाएगा, फिर सुनिएगा, एक्चुअली में ये जो वैल्यू लिख रहे हैं कंफ्यूजन में आ रहा होगा, सुनिए ध्यान से। ग्राफ अभी ये बन नहीं रहा है, रफली हम बता रहे हैं। ये टाइम है और ये है डिस्टेंस, एक्स मान लेते हैं, ठीक है। पहले टाइम जीरो था, डिस्टेंस जीरो थी, आगे जो पाँच सेकंड में वो कितनी दूरी तय किया, तो ग्राफ में पाँच के आगे ये टिक लगेगा ना, यानी कि ऐसे ग्राफ चलेगा, नहीं समझे, ये पाँच में चला गया ऐसे ग्राफ। अब आगे कितने सेकंड पीछे जाना है,
आठ
तीन सेकंड, यानी पाँच के बाद ये कौन सा टाइम हो गया, आठ सेकंड, तो आठ सेकंड में कितना पीछे आएगा वो, कितना पीछे आएगा वो, तीन पीछे आएगा ना। तो अब ग्राफ में हम कहाँ जाएँगे, तो जब तीन पीछे आएँगे तो ग्राफ में दो पे पहुँचेंगे ना हम, तो तभी दो हमने दिखाया यहाँ पर, दो बनाते भी जाए ज़्यादा ठीक रहेगा, ठीक है। तो दो पहुँचे कब, आठ सेकंड में, समझ में आई बात, आ गया दोस्तों दूसरा स्टेप, ये हम दो पहुँचे, यहाँ पर दो है, ग्राफ पे बनाओगे तो ज़्यादा वैल्यू आ जाएगी ना। और ये क्या दूरी है, ये पाँच है, ये दो है, ठीक। अब आठ के बाद कितना चलेगा, पाँच सेकंड तक चला, यानी आठ पाँच तेरह। अब कितना चलेगा, पाँच चलेगा ना, किस लाइन पर है वो, दो पर है ना, तो पाँच आगे बढ़ेगा तो कितना बढ़ेगा वो, सात, यानी वो आगे सात पे जाएगा, यानी कि इसके सात पे ऐसे यहाँ पर आएगा, ये तेरह के सामने ऐसे, यानी वो यहाँ से यहाँ पहुँच जाएगा। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? ग्राफ ऐसे ही बनेगा, ग्राफ में बनाओगे ज़्यादा आसान रहेगा। अच्छा, अब ये सात पे आ गया, अभी क्या हो रहा है, सात पे हो गया ना, ये आगे बढ़ा है ना, अब पीछे बढ़ना है, पीछे कितना सेकंड बढ़ना है, तो यानी टाइम कितना लेंगे हम, क्यों टाइम बढ़ का टाइम भी घट जाएगा, टाइम तो आगे घड़ी बढ़ रही है ना, तो तीन सेकंड और बढ़ाओ आगे, सोलह सेकंड हो जाएगा ना, तो सोलह सेकंड यानी सोलह सेकंड यहाँ पर आ गए हम, नहीं समझे?
नहीं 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 टाइम कितना
अब सोलह सेकंड में कितना पीछे आए? तीन, तो कितना मीटर आगे बढ़े?
चार।
चार। तो अब अब कहाँ पे आ जाएंगे आप? यानी कि यहाँ कहीं आ जाएंगे ना, यहाँ पर, यहाँ पे आएगा ना ड्रंकर, चार पे आएगा ना इस लाइन पे। आप ग्राफ में जब एक दो तीन चार पाँच छः करोगे तो ज़्यादा आसानी से आ जाएगा। समझ में बात आ रही नहीं आ रही है? तो अब चार पे पहुंच गया ना ड्रंकर, और कितना टाइम लगा उसको? सोलह सेकेंड। अभी आगे बढ़ना है, ये पीछे लौट के आया है, आगे बढ़ना है कितने सेकंड तक? पाँच सेकंड तक, यानी कि टाइम कितना हो जाना है अब? इक्कीस सेकंड, है ना।
ट्वेंटी वन।
इक्कीस सेकंड कितना बढ़ेगा वो? पाँच बढ़ेगा। अभी किस कितने मीटर पे है वो?
चार पे है।
अब पाँच बढ़ाओ उसको तो नौ पे हो जाएगा, यानी कि इसके बाद ये आपका ट्वेंटी वन है और नौ यहाँ कहीं आएगा, नौ, तो यानी कि वो यहाँ पहुँच जाएगा ना। डायग्राम समझ में आ रहा नहीं आ रहा? थोड़ा गिना टाइप टाइप का है। आप केवल ये लाइनें देखो जो ऊपर नीचे आ रही हैं, यानी वो कितने सेकंड पहुंचा यहाँ पर? इक्कीसवें सेकंड में पहुंचा। अब देखिए आगे बढ़ा है ना, अब उसे पीछे आना है, कितने सेकंड? नहीं, तीन कदम पीछे आ रहा है ना, तो तीन सेकंड, तीन सेकंड पीछे आएगा ना, तो टाइम कितना हो गया अब? इक्कीस तीन चौबीस। वो तीन कदम पीछे आता है तो तीन सेकंड लेता है, और पांच कदम आगे जाता है तो पांच सेकंड लेता है। तीन कदम पीछे आता है तो तीन मीटर पीछे आता है और पांच मीटर आगे बढ़ता है। अब देखिए किस पॉइंट पे था वो? नौ मीटर पे था। अभी चौबीस पे कितना पीछे आना है? कितना पीछे आना है? तीन आना है ना, तो तीन पीछे आओगे जहाँ छः पे आओगे ना, तो छः यहाँ कहीं होगा ना, ये ये वाली लाइन, ये वाली लाइन छः होगी। ये आपका टाइम कितना था? चौबीस, ये पीछे आ गया नहीं आ गया? अब देखिए चौबीस से पीछे आया यहाँ पर, या पीछे आ गया ऐसे। अब आगे बढ़ना है उसको, कितने मिनट, कितने सेकंड आगे बढ़ना है? पाँच सेकंड। तो टाइम कितना हो गया? उनतीस हो गया। तो उनतीस हो गया ये, उनतीस, उनतीस में पाँच कदम आगे बढ़ना है तो कितना हो जाएगा? ग्यारह। तो ग्यारह यहाँ कहीं आएगा ना, तो यानी कि यहाँ पर कहीं आएगा ना ये पॉइंट, तो ये आगे यहाँ बढ़ गया नहीं बढ़ गया? डायग्राम समझ में आ रहा नहीं आ रहा है? जब ग्राफ बनाओगे तो ये हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लाइनें आपके पास ऑलरेडी ग्राफ में दी होंगी ना। अच्छा, अब आगे टाइम देखिए कितना सेकंड पीछे आना है, तो टाइम कितना हो जाएगा? उनतीस तीन बत्तीस सेकंड, बत्तीस आएगा ना। कितना पीछे आएगा? तीन पीछे आ रहा है, तो तीन पीछे कम करो कितना आ जाएगा ये? आठ होगा। तो आठ यानी कि यहाँ कहीं होगा ना, ये ये आठ है ना, और ये टाइम कितना है? बत्तीस, तो ये वापस यहाँ पर आठ में आएगा ना लौट करके। अच्छा, अब आगे कितना बढ़ना है? पाँच सेकेंड, तो कितना बढ़ना, कितना टाइम हो जाएगा? सैंतीस सेकेंड। और कितना बढ़ेगा? पाँच, पाँच जाएगा तो कितना हो जाएगा? तेरह। ये तेरह यहाँ होगा ना कहीं, और थर्टी सेवन, थर्टी सेवन, तो तेरह में वो पिट में गिर गया ना आपका, पिट से निकल के बीच नीचे भी आएगा ना, पिट मिल गया उसको। अब मैं आओ मेरा पिट, मेरा पिट घुस जाएगा जा करके, अब काहे पीछे आएगा। तो यानी कि थर्टी सेवन सेकेंड में वो पिट में गिरेगा जा करके। तो डायग्राम समझ में आया? थोड़ा सा जब ग्राफ में बनाओगे ना तो ये जो हॉरिजॉन्टल वर्टिकल हमको खींचनी पड़ी वो आपको ऑलरेडी मालूम होगा। समझ में आ गई है? तो थ्री डी अरे हमने बनाया है आखिर, हैं, हमको क्या जूता समझ लिया होगा, बनाओ इसको। वैसे डायग्राम तो फी की जो राइटिंग कहते हैं वो क्या बताएं, ठीक है।